Subject English class tenth. Dear student, आपका इंग्लिश की ऑनलाइन क्लास में स्वागत है। आज हम chapter number six what is amiss with us, हमारे अंदर दोष क्या है, के बारे में पढ़ेंगे। इंडियन इंटेलेक्ट, भारतीय प्रतिभा। Our is a nation of intellectuals, हमारा राष्ट्र बुद्धिजीवियों का राष्ट्र है। It is not said out of sheer patriotism, यह बात केवल देशभक्ति के कारण नहीं कही गई है। Studies at home and abroad have revealed that, देश और विदेश में किए गए अध्ययनों से यह बात उजागर हुई है। Not long ago study was undertaken in the school of Britain to find out children of which nation excelled in intelligence. थोड़े ही दिनों पहले ब्रिटेन के स्कूलों में यह जानने के लिए अध्ययन किया गया कि किस देश के बच्चे बुद्धि में सर्वश्रेष्ठ रहे। इट वाज डिस्कवर्ड दैट, तो यह पाया गया कि the Indians were superior to the native of other countries, कि भारतीय बच्चे दूसरे देशों के मूल निवासियों के मुकाबले कहीं अधिक श्रेष्ठ हैं। If that is the truth, यदि यह बात सत्य है कि हमारे देश के बच्चे दूसरे देशों के बच्चों से श्रेष्ठ है, यदि ये बात सत्य है तो why we were lagging behind other super powers, तो हम दूसरे राष्ट्रों, दूसरे शक्तिशाली राष्ट्रों से क्यों पिछड़ रहे हैं। Why there is brain drain from our country to the other affluent nation, हमारे यहाँ से अन्य समृद्ध राष्ट्रों को प्रतिभा पलायन क्यों होता है। Why our imports exceed our exports, हमारे यहाँ आयात निर्यात से अधिक क्यों होते हैं। Why we look to develop nation for help and aid, हम सहायता के लिए विकसित देशों पर क्यों आश्रित हैं। वेयर वी आर अमिस, हम में दोष कहाँ हैं। Saying so does not mean our progress is not, ऐसा कहने का यह अर्थ नहीं है कि हमारी प्रगति शून्य है। The Bhakra Nangal dam, Bhilai, Rourkela, Durgapur steel plant, Tarapur nuclear reactor, E T C are some of our big achievements. Bhakra Nangal बांध, भिलाई, राउरकेला, दुर्गापुर इस्पात के संयंत्र और तारापुर का नाभिकीय संयंत्र हमारी कुछ बड़ी उपलब्धियां हैं। But in the grandeur of the big the small has been neglected, किंतु बड़ी उपलब्धियों के वैभव के आगे हमने छोटी बातों की उपेक्षा की है। E F Schumacher was not wrong when he captioned his best seller small is beautiful. E F Schumacher ने कोई गलती नहीं की थी जब उन्होंने अपनी सर्वाधिक बिकने वाली पुस्तक का शीर्षक लघु ही सुंदर है रखा था।
There are a few instances to show how the neglect of these small but important issue has hampered our glory. यहाँ कुछ उदाहरण यह दर्शाने के लिए दिए गए हैं कि कैसे छोटे किंतु महत्वपूर्ण मुद्दों ने, मुद्दों की उपेक्षा ने हमारे गौरव को बाधित किया है। सबसे पहले आता है social behaviour and civic senses, सामाजिक व्यवहार एवं नागरिक बोध। Here we are at the lowest ebb, हमारी स्थिति यहाँ सबसे निम्न स्तर की है। It may be a journey or a walk, चाहे यात्रा हो पैदल या पैदल सैर। ए फीस्ट और ए फेयर, चाहे भोज हो या मेला। ए मीटिंग और ए गैदरिंग, चाहे सभा हो या सम्मेलन। ए सीरियस स्टडी और ए लेजियर आवर, चाहे गंभीर अध्ययन हो या फुर्सत का समय। Most of us exhibit crass ignorance of minimum basic human decencies. हम में से अधिकांश लोग न्यूनतम आधारभूत मानवीय शिष्टाचार की मूर्खतापूर्ण अनभिज्ञता का प्रदर्शन करते हैं। Let us see how and where we lack in our social behaviour and cultivation of civic senses. आइए देखते हैं कि हम अपने सामाजिक व्यवहार एवं नागरिक बोध के परिष्कार में कहाँ पिछड़े हुए हैं। तो सबसे पहले आपको इसमें नॉइज पॉल्यूशन, ध्वनि प्रदूषण के बारे में बताया गया है। Human ear is meant for receiving sound of normal range of decibel. मानव के कान सामान्य स्तर के स्वरमान डेसिबल को ग्रहण करने के लिए बने हुए हैं। Sound received beyond that measure would not only be jarring but also damaging to our hearing sense organs. उस मानक से ऊपर की तीव्रता वाली ध्वनि न सिर्फ अप्रिय होगी बल्कि हमारी श्रवणेंद्रियां अर्थात कानों को भी नुकसान पहुंचाएंगी। How many of us take care of this? हम में से कितने लोग इसका ख्याल रखते हैं? It may be a TV program or a radio broadcast, चाहे टीवी प्रोग्राम हो या रेडियो प्रसारण। Playing a tape recorder or any other instrument, tape recorder बजाने की बात हो या कोई अन्य यंत्र। Even a gossip or a chit chat in a company, यहाँ तक कि गपशप हो या मंडली में हल्की फुल्की बातचीत। All are heard at a very high pitch, यह सब कुछ अत्यंत ऊंचे स्वर में सुना जाता है। We may be used to it but what about those living around us?
हो सकता है हम इसके अभ्यस्त हों, लेकिन हमारे आसपास रहने वाले लोगों का क्या होगा? Our neighbour may be a serious student, हमारा पड़ोसी एक गंभीर छात्र, ए सिक पर्सन, एक बीमार व्यक्ति, और ए पीस लविंग बीइंग या एक शांति प्रिय व्यक्ति भी हो सकता है। Have you ever thought of him? क्या हमने कभी उसके बारे में सोचा है? How much agony do we cause him or her? हम उसे कितनी पीड़ा पहुंचाते हैं। The neighbour being a person of cool temperament does not quarrel with and suffers in silence. हमारा पड़ोसी शांत प्रवृत्ति का व्यक्ति होने के कारण हमसे झगड़ा नहीं करता और वह चुपचाप पीड़ा सह लेता है। The poor fellow shut the window and doors and put cotton in his ear to reduce the impact of high pitched noise. बेचारा भला आदमी अपनी खिड़कियाँ दरवाजे बंद कर लेता है और कर्णभेदी शोर को कम करने के लिए अपने कानों में रुई ठूस लेता है। When shall we learn the simple civic sense? हम यह सामान्य नागरिक बोध कब सीखेंगे? It may be a marriage ceremony or any other function, चाहे विवाह समारोह हो या दूसरा कोई अवसर, ए रिचुअल और ए प्रेयर, कोई अनुष्ठान हो या प्रार्थना। There is generally a fashion of hiring a loud speaker to be used the loudest beside engaging band and other means of producing sound. यह रिवाज सा हो गया है कि जोर जोर से बजाने के लिए कोई लाउड स्पीकर व उसके अतिरिक्त एक बैंड और शोर मचाने के अन्य साधन भी किराए पर ले लेते हैं। The pitch is kept so high that आवाज़ की तीव्रता इतनी अधिक रखी जाती है कि सेंसिटिव बीइंग्स गेट शॉक, कि संवेदनशील लोगों को दहशत होती है। Even the stone or bricks of a building shake and impression gathered that the building may collapse one day because of this. यहाँ तक कि इमारत के ईंट पत्थर तक हिलते हैं और ऐसा आभास होता है कि किसी रोज वह इस के कारण गिर जाएगी। The vehicle specially the truck, वाहन खास तौर से truck, make living unbearable. Even the driver blow the horn not only loudly but also incessantly and that too much often without, without any reason.
जीवन को असहनीय बना देते हैं जब ड्राइवर न केवल ज़ोर ज़ोर से बल्कि लगातार हॉर्न बजाते रहते हैं तथा यह भी अक्सर बिना कारण के। The noise pollution caused because of lack of civic sense, नागरिक बोध के अभाव और लापरवाह सामाजिक व्यवहार के कारण उत्पन्न and careless social behaviour mars the sensibility of our people at large and efficiency our affect our efficiency. ध्वनि प्रदूषण आमतौर पर हमारे लोगों की संवेदनशीलता को नष्ट कर देता है और हमारी कार्य क्षमता को प्रभावित करता है। Thank you.